Hello friends, welcome to CONSTANCE MIND. एक बार फिर से ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पिछली वीडियो में कहे अनुसार हमने आपको बताया था कि 22 तारीख को HNB hemwati nandan bahuguna garhwal university का एडमिशन पीएचडी का स्टार्ट हो जाएगा। तो आज 22 तारीख है और स्टार्ट हो चुका है। जो information brochure है आज रिलीज हुई, जो कि हम Telegram Channel पर आपको दे चुके हैं। इस वीडियो में भी लिंक मिल जाएगा, जो Telegram Channel पर जुड़ना चाहते हैं वहाँ से जाके ले लें। अदरवाइज अगर आप नहीं जाना चाहते हैं तो आप दिए गए लिंक से डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि आपको परेशानी हो रही होगी साइट पर खोजने में। आपको हम ये भी बताएंगे कि आप किस साइट से आवेदन कर सकते हैं। और पिछली वीडियो में हमने फ़ीस वगैरह सारी चीज़ें डिस्कस कर ली थी, तो एक नज़र हम information brochure पे डालेंगे। वीडियो पे आप एंड तक बने रहिएगा। और आपके कुछ question हैं, वैसे question बहुत थे, पिछली वीडियो में भी आए थे, तो फीस स्ट्रक्चर के बारे में अगर पूछना है तो आप वो वीडियो देखिए, उसका भी लिंक आपको नीचे मिलेगा। और भी कुछ अगर पूछना है तो पहले वीडियो को देख लीजिए, फिर उसके बाद पूछिएगा, हो सकता है आपके क्वेश्चंस सॉल्व हो जाए। ठीक है, बढ़ते हैं आगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर थोड़ा सा सपोर्ट अपना दें, जिससे कि और आगे काम करने का बल मिले। देखते हैं। This is a central university and best for all of you. Detail of school and subject available for PhD program. First, School of Agriculture and Allied Science, जिसमें कि forestry, horticulture, plant physiology, rural technology, seeds technology. फिर school of science में chemistry, mathematics, home science, science, physics. फिर उसके बाद कॉमर्स भी है, डिफेंस स्ट्रेटजी है, जियोग्राफी, जियोलॉजी, एजुकेशन, योगा, ये सब चीज़ें आप देख पा रहे होंगे। लाइफ साइंस ह्यूमैनिटीज़ के भी हैं। ह्यूमैनिटीज़ में history, political science, psychology, sociology, और लाइफ साइंस में biotechnology, zoology, botany, microbiology, environmental science, सब कुछ यहाँ पे है। बायोकेमिस्ट्री भी है, लॉ भी है और मैनेजमेंट भी है। इसके इंस्ट्रक्शन को आप ध्यान से पढ़ेंगे तो इसमें बताया गया है कि क्या-क्या चाहिए और किस तरह से आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। और यहाँ पर अगर आपको हॉस्टल वगैरह की सुविधा चाहिए तो फॉर्म भरते समय यस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, अदरवाइज आपको हॉस्टल नहीं मिलेगा। और किसी भी दिक्कत हो, कोई भी किसी प्रकार की दिक्कत होती है तो हेल्पलाइन दिया गया है, इस हेल्पलाइन पे आप बात कर सकते हैं। ठीक है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो 55% आपका रिलेवेंट सब्जेक्ट में होना चाहिए, जैसे कि हर जगह होता है। और यहाँ पर मास्टर डिग्री और प्रोफेशनल डिग्री कोई भी हो, रिलैक्सेशन भी यहाँ पे 5% का दिया जा रहा है, जिसमें कि 5% कटने पे आपका 50% रहेगा, वो एस सी, एस टी और ओ बी सी के लिए है।
और बाकी सभी के लिए पचपन परसेंट है। रिलेवेंट सब्जेक्ट में आपका होना चाहिए। एडमिशन प्रोसेस की बात करें तो एंट्रेंस टेस्ट, इंटरव्यू दोनों होंगे। एग्जाम्प्ट कैटेगरी भी यहाँ पे अवेलेबल है। आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल कहाँ से करेंगे वो साइट यहाँ पे दे रखी है। ये समर्थ जो साइट है एच एन बी यू की, बी जी यू की, मैं इसको अभी दिखा दूंगा आपको वहाँ पे ले जाके और लिंक आपको दे दूंगा, आप डायरेक्ट जाके कर सकते हैं। यहाँ पर बताया गया है कि एंट्रेंस टेस्ट होगा और जो भी एंट्रेंस टेस्ट से एग्जाम्प्ट कैंडिडेट हैं वो भी फॉर्म फिल करेंगे, उनके लिए भी अनिवार्य फॉर्म फिल करना, ठीक है। कौन-कौन एग्जाम्प्ट होगा वो भी यहाँ पे बताया गया है, जैसे कि regularly appoint teachers of this university, मतलब एच एन बी जी यू के regularly appointed teachers and teacher fellowship holder under U G C scheme, NET SLET वाले, NET SLET Uttarakhand, GATE qualified candidate, M Phil candidate जो कि एच एन बी के हों वो, ठीक है। तो उसके बाद द question paper की बात करें तो एंट्रेंस टेस्ट जो होगा उसमें आपके क्वेश्चन पेपर टोटल सौ मार्क्स के होंगे। The paper will be include two sections. Section first आपका रिसर्च मेथोडोलॉजी जो कि पचास मार्क्स का होगा एंड सेकेंड सिलेबस होगा जो कि पोस्ट ग्रेजुएट सिलेबस के पूछा जाएगा आपका। और पोस्ट ग्रेजुएट सिलेबस आप कहाँ से डाउनलोड करेंगे, नीचे बताया गया है कि आप एच एन बी यू की बी जी यू की साइट पे जाइए, वहाँ से आप पोस्ट ग्रेजुएट का सिलेबस डाउनलोड कीजिए। और मेथोडोलॉजी के लिए आप इस पोर्टल जहाँ से आप ऑनलाइन आवेदन करेंगे वहाँ से मिलेगा इसका सिलेबस। तो रिसर्च मेथोडोलॉजी के पचास और सब्जेक्ट के पचास। The question paper will contain hundred objective type multiple choice question, तो एक एक नंबर के क्वेश्चन होने वाले हैं। टाइम आपको मिलेगा मैक्सिमम टू आवर्स और qualifying cut off marks in entrance exam will be पचास percent of general E W S category, S C S T O B C के लिए पैंतालीस परसेंट रहेगा। मैं फीस बताऊंगा, आप थोड़ा धैर्य रखें। All the qualified candidate in entrance exam will be called for interview. And interview होगा, इंटरव्यू में आपको क्या करना होगा, एक रिसर्च प्रपोजल देना होगा। The research work can be suitably undertaken at the institution college, ठीक है। The proposed area of research can contribute to new additional knowledge. तो रिसर्च प्रपोजल आप अच्छा बनाएंगे, हो सकता है कि गाइड भी लॉट हो। Following will be the assessment index of सौ marks for admission for the exempt category. यहाँ पे एग्जाम कैटेगरी के लिए बताया गया है distribution of seventy percent, seventy marks का डिस्ट्रीब्यूशन किस प्रकार से, तो यूजी तीस percent of percentage of marks obtained, PG चालीस percent of percentage of marks obtained, marks of obtained in the interview तीस मार्क्स।
सत्तर परसेंट वेटेज जो एग्जाम कैटेगरी वाले हैं उनको दिया जाएगा यू जी पी जी पे, <clears throat> तो तीस परसेंट रहेगा किस पे, तो आपके इंटरव्यू पे। For the candidate who qualify the entrance exam, तो इसका जो क्वालिफाई करेंगे एंट्रेंस एग्जाम को उनका सेवेंटी परसेंट वेटेज रहेगा एंट्रेंस एग्जाम से और तीस परसेंट रहेगा इंटरव्यू से। तो इंटरव्यू एंट्रेंस अच्छा होगा तो आपको आपके पिछले, अ, बैकग्राउंड को नहीं देखा जाएगा, ठीक है। All the qualified candidate should bring the hard copy of their online application. आप ऑनलाइन एप्लीकेशन जब करेंगे तो इसकी हार्ड कॉपी बहुत अच्छे से सुरक्षित रखें, सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट एंड सर्टिफिकेट के साथ आप इंटरव्यू के जाएंगे। General E W S O B C की सात सौ रुपये फीस, एस सी एस टी की साढ़े तीन सौ। Starting date for online application form बाईस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस यानी today. Last date of submission of online application form fifteen January two thousand twenty two. Correction होगा आपका सोलह से अठारह, ये सब चीज़ें मैं बता चुका हूँ। एग्ज़ाम आपका छः फरवरी बाईस को होगा। अब एग्ज़ाम सिटी की अगर बात कर लें तो एग्ज़ाम देने के लिए आप चार सेंटर यहाँ पे दिए जा रहे हैं, श्रीनगर और बादशाह थौली, तेहरी, देहरादून, न्यू दिल्ली, ठीक है। तो चार सेंटर हैं। जनरल इंस्ट्रक्शन कुछ है कि कैसे आपका एग्ज़ाम होगा। तो यहाँ पे एग्ज़ाम जो है इक्कीस बाईस सेशन का, ये इंग्लिश मीडियम में written exam will be English for subjects under school of science. School of science के जो सब्जेक्ट हैं जैसे life science, Himalayan, biochemistry, agriculture, ये सब इंग्लिश में होंगे, ठीक है। And medium of rest of the subjects in other schools will be bilingual. मतलब स्कूल ऑफ साइंस का ओनली इंग्लिश में पेपर होगा और बाकी जितने हैं अदर स्कूल्स के उनके बाइलैंग्वेल होंगे, ठीक है। The candidate who have done M Phil from H N B Garhwal University only are exempted from appearing in the P H D entrance exam. तो अपीयरिंग में भी आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, लेकिन वही जो कि एच एन बी से पी एम फिल किए हों, कर रहे हों। अब यहाँ पे सीटों की डिस्ट्रीब्यूशंस हैं, आप इसको देख सकते हैं धीरे धीरे। सभी सीटें हैं जितने zoology, chemistry, home science, mathematics, statistics, सब जितनी सीटें हैं सारी चीज़ें यहाँ पे दे रखी हैं, ठीक है। टोटल सीटें यहाँ डेढ़ सौ हैं, जिसमें कि बासठ अनरिजर्व की हैं। फिर आप इसमें आएंगे अफिलेटेड कॉलेज में, तो अफिलेटेड कॉलेज में टोटल बावन सीट हैं। फिर उसके बाद additional seats for PhD program for university campuses under JRF teacher fellowship, तो जे आर एफ के लिए अलग से सीटें यहाँ पे हैं, वो है टोटल चौहत्तर अनरिजर्व, बाकी अदर के लिए भी यहाँ पे दे रखी हैं। तो ये सीटों की डिस्ट्रीब्यूशन थी। उम्मीद है जानकारी आपको अच्छी लगी होगी और काफ़ी चीज़ें हम आपको बता दी हैं, जो कुछ छूटा हो गलती से तो आप उसको पूछ सकते हैं, ठीक है। एग्ज़ाम आपका कहाँ होगा, कैसे होगा, ये चीज़ें हो गई क्लियर। अदर स्टेट वाले फाइव फिल कर सकते हैं कि नहीं, तो फिल कर सकते हैं, बिल्कुल फिल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आपको एग्ज़ाम उधर जाके देना होगा, बस ये अगर स्कूल ऑफ साइंस वाले हैं तो आपको इंग्लिश में पेपर देना होगा, और अदर वाले जो हैं, अदर सब्जेक्ट वाले, वो बाइलिंगुअल दे सकते हैं, ठीक है। अब हम दिखा देते हैं साइट को आपको। तो साइट जो है ये H N B G U admission Samarth dot E D U portal है। यहाँ पर आपको आना है और उसके बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो कुछ इंस्ट्रक्शन है, इसको आप पढ़िएगा पहले। और माइग्रेशन भी यहाँ पे मांगा गया है, तो जो जो चीज़ें मांगी गई हैं उसको आप लेके बैठेंगे अच्छे से। यहाँ से आप रजिस्टर्ड ईमेल पहले रजिस्टर करें और पासवर्ड लें अपना। तो इस तरह से ये टोटल डिटेल्स है, इसका लिंक आपको मिल जाएगा। तो किसी प्रकार की दिक्कत आती है तो आप बताइएगा। वीडियो यहीं तक, एंड तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।